हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? नमस्ते, आशा करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ इसका एक रिव्यू। तो फ्रेंड्स, ये है हर्शी सिरप और ये है मेरे पास स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का सिरप। तो फ्रेंड्स, इसमें और भी दो फ्लेवर आते हैं, जो होता है एक चॉकलेट फ्लेवर एंड एक होता है कैरेमल फ्लेवर। तो फ्रेंड्स, मैंने ये स्ट्रॉबेरी फ्लेवर मैं लेकर आई तो सोचा चलिए इसका एक छोटा सा रिव्यू आपके साथ शेयर करूं और आपके साथ इसका एक्सपीरियंस भी बताऊं कि मुझे इसको आ, टेस्ट करने पर कैसा लगा। तो काफ़ी अच्छा है ये सिरप, बच्चों को मेरे बहुत पसंद आया है। तो जिनके घर में बच्चे होते हैं उनको ये सब चीज़ें कभी-कभी हमें किसी चीज़ में डाल के देनी पड़ती है बच्चों को, अलग से कोई भी डिश बनाते हैं तो थोड़ा डिफरेंट स्टाइल में करते हैं हम लोग यूज़, कि हमारे बच्चों को अच्छा लगे कुछ भी खाने में। जैसे हम सिंपल सी आइसक्रीम लाते हैं, कभी उस पर इस तरह का सिरप, चॉकलेट सिरप मिक्स करके कुछ भी डेकोरेट करके थोड़ा सा प्रेजेंटेशन करके दे दे तो काफ़ी अच्छा लगता है बच्चों को। तो ये मैंने जो लिया था, ये मैंने परचेज किया है, नाइन्टी रुपीज़ का मैंने लिया है। और ये जो है मैं आपको बता देती हूँ कि ये 200 ग्राम की पैकेजिंग पे है, आप देख सकते हैं 200 ग्राम है ये। तो ये छोटा वाला है, इससे बड़ा वाला भी आता है मार्केट में। तो चलिए मैं इसको बताती हूँ आपको कि इसका कैसा है, इसका मैं दिखाती हूँ कलर। तो यहाँ पे कैप बहुत अच्छी है, आराम से स्क्वीजी वाला है ये पैक कि हम लोग आराम से इसको यूज कर सकते हैं। तो ये देखिए कितनी ईजिली ये ओपन हो रहा है, ये देखिए, ठीक है। तो ये स्क्वीजी वाला पैकिंग पे है। तो अभी जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे दिखाती हूँ कि हम कैसे यूज कर सकते हैं। आजकल तो वैसे भी गर्मी का मौसम है, हम लोग मिल्क शेक बना रहे हैं, बनाना शेक्स बना रहे हैं, तो बच्चों को बोर ना लगे तो हम लोग उस पर कुछ ना कुछ डिफरेंट कर देते हैं। तो जैसे कि ये सिरप है, अभी मैंने ये सेवियां बनाई हैं, तो ये मैंने कस्टर्ड सेवियां बनाई थी। तो इस कस्टर्ड सेवियों को भी बच्चों को थोड़ा डिफरेंट स्टाइल में भी हम दे सकते हैं। तो जैसे ये मेरे पास सिरप है, तो मैं थोड़ा सा इस तरह से यूज करके और इसमें काफी अच्छा सा एक फ्लेवर बच्चों को एक लगेगा हाँ कि इसमें हमने स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का मम्मा ने सिरप डाला है, तो वो बहुत ही चाव से इसे फिनिश करेंगे। तो ये छोटा सा रिव्यू मेरा इस सिरप का कैसा लगा प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में जाके जरूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ मैं आपसे बहुत ही जल्दी, तब तक टेक केयर, बाय बाय।